महापुरुषों प्यार से कहिए, धन निरंकार जी। सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हर देव जी महाराज की जय। महापुरुषों, ये अप्रैल का महीना लगते ही निरंकारी मिशन के हर एक गुरसिख, हर एक महात्मा के दिलो दिमाग में सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज की याद बरबस ही आ जाती है और याद आ जाते हैं समय समय पर अपने प्राणों की आहुति देने वाले ऐसे तमाम वो महान संत जिन्होंने इस मानवता की, इंसानियत की रक्षा के लिए अपने सदगुरु के वचन को मानते हुए अपने प्राणों की आहुति दी। हम सभी का ये अहोभाग्य नहीं था कि हम सभी उस युग में बाबा गुरबचन सिंह जी के ज़माने में रहे हों शरीर करके, पर आज सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज की कृपा से इस युग में रह करके हमें सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज के एहसानों का कर्ज चुकाने का, एहसानों का बदला चुकाने का एक मौका कि हम सब सतगुरु के गुणों का जहाँ गुणगान करें, वहीं उनके बताए गए, उनके द्वारा सिखलाए गए तरीकों को, सलीकों को अपना करके जहाँ अपना लोक सुखी और परलोक सुहेला करें, वहीं सतगुरु के आशीर्वाद के भी पात्र बने। दास का भावना यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज के जीवन से, उनके द्वारा समय समय पर दिए गए व्याख्यानों से, उनके द्वारा तमाम तरह के एक प्रेरणादायी प्रसंगों से आप सभी संत महापुरुषों को अवगत कराया जाए और इसी प्रयास में एक बार पुनः आप सभी के आशीर्वाद से, सदगुरु की कृपा से, सदगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज के जीवन से प्रेरक प्रसंग लेकर के उपस्थित है। सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी वह पारखी थे जो कीचड़ में से हीरा उठाकर उसे सजा संवार कर सुंदरता बढ़ाने का साधन बना लेते थे। आप हर एक गुण व कला की कद्र करने वाले थे। आप यह भी जानते थे कि जो बात संगीत के माध्यम से कानों तक पहुंचती है, वह अधिक प्रभावशाली रहती है। संगीत को तभी आत्मा की भाषा कहा जाता है। संगीत के माध्यम से पहुंचा हुआ संदेश हर हृदय में अपनी जगह बना लेता है। क्या बच्चे, क्या जवान, क्या बूढ़े, क्या नर नारी और क्या अनपढ़ या विद्वान, सबके सब संगीत की भाषा समझते हैं और उससे प्रेरणा भी लेते हैं। बाबा जी के समय भी बहुत से गीतकारों को आपकी शरण में रहकर हरि यश गा गा कर मानवता को सीधे रास्ते पर लाने का सौभाग्य मिला। इन गीतकारों व संगीत प्रेमियों को आपने स्वयं चुना। आप पंजाब का टूर करते करते जालंधर पहुंचे। वहां फगवाड़ा के प्रमुख भाई साहब सुरेंद्र सिंह जी अपने साथ एक संगीतकार नसीब सिंह नाजुक जी को, जो कि आंखों की रोशनी से वंचित थे, लाए।
उन्हें वहाँ स्टेज पर गुरबाणी का पावन शब्द गाने के लिए समय दिलवाया। नाजुक साहब की मधुर और सुरीली आवाज़ ने सबको मंत्र मुग्ध कर लिया। इसके बाद यह महात्मा हुजूर के साथ साथ नकोदर, होशियारपुर इत्यादि तीन चार शहरों में पहुँचे और वहाँ पर भी बस इत्यादि के द्वारा पहुँच गए, जहाँ भाई साहब सुरेंद्र सिंह जी साथ नहीं थे। जब हुजूर बाबा जी ने तीन चार संगतों में नाजुक साहब को श्रद्धा से गाते हुए सुना तो सत्संग के बाद उन्हें कमरे में बुला भेजा और पूछा कि वह क्या काम करते हैं। नाजुक साहब ने उत्तर दिया, किसी सोसाइटी की तरफ से कीर्तन करता हूँ और जहाँ कोई बुलाता है चला जाता हूँ, गुजारे लायक पैसे बन जाते हैं। आपने उनकी राय जाननी चाहिए कि क्या वह मिशन की सेवा करना चाहेंगे, तो नाजुक जी ने बड़ी खुशी से इसे अपना सौभाग्य समझा। इन्हीं दिनों वह ब्रह्म ज्ञान भी प्राप्त कर चुके थे। हुजूर ने अगले स्टेशन पर उन्हें तैयारी करके मिलने को कहा और इस प्रकार टूर से वापस आते समय साथ ही दिल्ली ले आए। दिल्ली पहुंचकर आपने एक बाप की तरह उनकी छोटी छोटी आवश्यकताओं का भी ध्यान स्वयं रखा। अपने निवास स्थान के सामने ही इन्हें रहने के लिए एक कमरा दिया। एक दिन सवेरे चार पाँच बजे सैर के लिए जाते हुए हुजूर उनके कमरे में पहुंच गए और उनकी उंगली पकड़कर सत्संग हाल की सीढ़ियाँ, रसोई, बरामदा, दफ्तर आदि तक सारा घुमाया और रास्तों की पहचान करा दी, ताकि उन्हें किसी का मोहताज ना रहना पड़े और ना ही उनके अंदर हीन भावना उत्पन्न हो। आपने कई गीतकारों और संगीतकारों को भक्ति भरी प्रेरणादायक रचना लिखने व गाने के लिए उत्साहित किया। इस प्रकार बाबा जी ने प्रत्येक मानव को आत्मविश्वास, काम करने की भावना और जीने का ढंग बताया और साथ ही हर गुण को प्रकट होने का सुनहरा अवसर भी प्रदान किया। बाबा जी ने इस सत्य संदेश को हर जगह पहुंचाने के लिए हर संभव उपाय अपनाया। आपने भाई साहब अमर सिंह जी पटियाला, पूज्य भापा रामचंद्र जी कपूरथला, गुरुबख्श सिंह जी राजकवि अमृतसर, श्री धर्म सिंह जी सौक चंडीगढ़, भाई साहब हरनाम सिंह जी और पूज्य बेजी लुधियाना, ऋषि व्यासदेव जी मुंबई, भाई साहब जहांगीर सिंह जी कलकत्ता व अन्य ऐसे प्रचारक संतों को देश विदेश में मिशन के प्रचार के लिए भेजा ताकि मानव मात्र तक यह रोशनी पहुंच सके। इन संतों ने भी आपकी प्रेरणा के अधीन दिन रात एक कर दिया। आप जी ने प्रत्येक गुरसिख के हर गुण को प्रकट होने का अवसर प्रदान किया और अगर कहीं कोई गुण मिशन की आवाज़ फैलाने में सहायक सिद्ध हुआ तो उसकी खूब प्रशंसा भी की। सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी एक बार अपने विचारों में फरमा रहे थे कि आप सबको पूज्य ऋषि व्यासदेव जी से प्रेरणा लेनी चाहिए। इन्होंने मुंबई में संगत के लोकल मराठी गुरसिखों को आगे बढ़ाया है और इन्हीं के ऊपर प्रचार की जिम्मेवारी भी डाली है। नवयुवकों और बहनों को भी जगह जगह सत्संग के प्रबंध और मिशन के प्रचार के काम में आगे बढ़ाया है, जिस कारण आज इन अनेकों घटों के द्वारा महाराष्ट्र के कोने कोने में यह सत्य की आवाज़ फैल चुकी है। सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी, आपने हर बड़े से बड़े और छोटे से छोटे पुर्जे की कद्र की। जो जो भी किसी के पास गुण था उसे उभार कर मिशन के हित में प्रयोग किया। यदि किसी के पास फोटोग्राफी या कोई अन्य कला का हुनर था तो उससे उसके हुनर के अनुसार सेवा ले ली। उदाहरण के तौर पर उन्होंने ज्ञानी अमर सिंह जी, जो पहले कलकत्ता में रहते थे, उनमें एक कुशल मैकेनिक का गुण देखा, उन्हें वहीं से दिल्ली बुला लिया और वर्कशॉप में सेवा पर लगा लिया। यह आपकी पारखी निगाह का ही कमाल था कि आज तक वह महात्मा दिन रात एक करके ड्राइवरी से वर्कशॉप इंचार्ज की सेवा तक पहुंच गए हैं। हुजूर अपने सेवादारों की भावना की बहुत कद्र करते थे। एक बार ज्ञानी जी ने नया ट्रक खरीदा। ट्रक को लेकर दिल्ली मुंबई रोड पर खड़े हो गए। विचार था कि हुजूर ने यहाँ से गुजर कर महाराष्ट्र के टूर पर जाना है, यदि समय मिला तो ट्रक में चरण डलवा लिए जाएंगे। उस दिन जब हुजूर की कार ट्रक के पास पहुंची तो अंतर्यामी सतगुरु ने कार को रोक लिया। ज्ञानी जी ने जब ट्रक में चरण डालने की विनती की तो आपने और पूज्य निरंकारी राजमाता जी ने लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर ट्रक में बैठकर ही सफर किया और कार चालक को ट्रक के साथ साथ कार चलाने का आदेश दिया। इस प्रकार आप सेवादारों से सेवा लेते भी थे और उनकी हर भावना की कदर भी करते थे और आपके सेवक भी आपके प्यार में बंधे अपनी क्षमता से अधिक सेवा में लगे रहते थे। बाबा गुरबचन सिंह जी ने जहां मिशन को देश की सीमाओं से बाहर फैलाया, वहीं इस बात की तरफ भी सदा ध्यान रहा कि मिशन के मूल सिद्धांत, इसकी पहचान और मौलिकता कायम रहे। इस बारे में प्रोफेसर जोगिंदर सिंह जी पुरी ने बताया कि जब बाबा जी, राजमाता जी और प्रचार पार्टी कार से यूरोप का सफ़र कर रहे थे तो पेरिस से कुछ मील बाहर आप एक खुली जगह पर टेंट लगा रहे थे। इस पार्टी में पुरी साहब, Tandon ji, Man Singh ji, workshop incharge इस नूरानी जोड़ी के साथ शामिल थे। कुछ समय बाद ही घूमते हुए पूज्य ओम प्रकाश टंडन जी को कुछ अमेरिकन विद्यार्थी मिले जो धर्म के विषय पर खोज करने के विचार से अलग अलग देशों में घूम रहे थे। टंडन साहब ने उनके साथ ही अंग्रेजी में बातचीत की और सच्चे धर्म की पहचान, प्राप्ति और फल के बारे में जागृत किया। जब उनके मनों की जिज्ञासा यौवन पर पहुंच गई तो इन छः सात नौजवान लड़के लड़कियों के ग्रुप को बाबा जी के पास ले आए। हुजूर के दर्शनों व मधुर वाणी से वे इतना प्रभावित हुए कि ब्रह्म ज्ञान की मांग करने लगे। हुजूर बाबा जी ने प्रोफेसर पुरी जी से ब्रह्म ज्ञान देने को कहा। हुजूर का आदेश पाकर पुरी जी ने उन्हें अंग्रेजी भाषा में ज्ञान समझाया। जब ज्ञान देकर हुजूर के चरणों में उपस्थित हुए तो हुजूर ने पूछा, पुरी साहब ज्ञान दे आए हो?
हाँ जी। फिर पूछा, सिमरन कौन सा दिया है? पुरी साहब, बाबा जी यही one thou formless I surrender to thee kindly forgive me. हुजूर बाबा जी, यह तो ठीक है कि समझाने के लिए आपने सिमरन को भी ट्रांसलेट अनुवाद किया है, लेकिन ज्ञान पूरा नहीं दिया गया। आप जानते हैं कि भाषा कोई भी हो, गणित के फार्मूले भी वही जुबान पर चढ़ जाते हैं जो मौलिक होते हैं। इसी प्रकार ज्ञान किसी भी भाषा में दिया जाए, सिमरन एक ही है, एक तुही निरंकार, मैं तेरी शरण, मुझे बख्श लो। यही सुमिरन हर मानव को देना है, वह चाहे कोई भी भाषा बोलने वाला हो। पुरी साहब ने संकेत मिलते ही उस ग्रुप का पीछा किया। वे विद्यार्थी थोड़ी दूर ही सैर कर रहे थे। उन्हें समझाया कि जो सुमिरन आपको दिया है उसमें एक गलती रह गई है जिसका अब सुधार करना है। आप सब इस सर्वव्यापक निरंकार को अनुभव करके मेरे पीछे दोहराओ, एक तुही निरंकार, मैं तेरी शरण, मुझे बख्श लो। जब पुरी साहब इस निरंकार में ध्यान जोड़कर सिमरन करा रहे थे तो उन्होंने देखा कि आप के एक बार बोलने के बाद ही उनका उच्चारण भी ठीक हो गया और वे सिमरन के साथ साथ झूमने लगे। दस पंद्रह मिनट बाद जब पुरी साहब ने पूछा, how do you feel now, आपको कैसा अनुभव हो रहा है, तो उनका जवाब था, we feel like a part of the omnipresent entity transcending beyond the planets and sky and feeling one the Nirankar as we were singing the Simran. हम सिमरन करते हुए ऐसे आनंद स्रोत में पहुंच गए कि जमीन आसमान से भी आगे फैले हुए निरंकार के अस्तित्व का अंग ही बन गए। पुरी साहब ने आकर जब बाबा जी को यह सब कुछ बताया तो बाबा जी बहुत खुश हुए और फरमाने लगे, निरंकार नाम इस समय की पहचान है और निरंकारी मिशन इसी निरंकार की पहचान पर आधारित है। उनके कहने का भाव था कि ब्रह्म ज्ञान किसी भी भाषा में दिया जाए, निरंकार और निरंकारी मिशन का नाम वही रहना चाहिए, जैसे हमारा नाम वही रहता है, चाहे किसी भी भाषा में लिखा जाए या बोला जाए। बाबा गुरबचन सिंह जी सदा ध्यान रखते थे कि मिशन ने अलग अलग संस्कृतियों, भाषाओं, सभ्यताओं तक पहुंचना है, इसीलिए इसकी मौलिक पहचान बनी रहनी चाहिए। इस संबंध में पूज्य उपासक जी ने एक घटना बताई। बात उन्नीस सौ सड़सठ के टूर के समय की है। लेस्टर में अनेकों जाने माने पंजाबी बहन भाइयों ने सत्संग सुना और ब्रह्म ज्ञान लेने की इच्छा प्रकट की। हुजूर ने बाबू महादेव सिंह जी को ज्ञान प्रदान करने का आदेश दिया। पूज्य बाबूजी ने ज्ञान दिया और साथ ही एक तुही निरंकार मैं तेरी शरण मैनू बख्श लो का सुमिरन करने को कहा। ज्ञान प्राप्ति के बाद बाबूजी।
इन्हें हुजूर के पास नमस्कार करने के लिए लाए। जब सारे के सारे आपके चरणों में नमस्कार करके बैठ गए तो उनमें से एक सज्जन कहने लगा, बाबा जी, ज्ञान लेकर हमारे मनों से अज्ञान का पर्दा हट गया। ऐसा लगता है कि इसी निरंकार के बारे में पावन वाणी का हर श्लोक संकेत कर रहा है, मगर एक शंका है, आप जी निवारण करने की कृपा करें। दरअसल हम बचपन से वाहे गुरु वाहे गुरु कहते आ रहे हैं और ऐसा कहना हमारा स्वभाव बन चुका है और ज़ुबान पर भी चढ़ गया है। निरंकार कहना कुछ अजीब सा लगता है। यदि हम निरंकार की जगह वाहे गुरु वाहे गुरु कहते रहें तो कोई गलत बात तो नहीं होगी। हुजूर ने मुस्कुराते हुए फरमाया, मुझे तो कोई अंतर नहीं पड़ता, तुम्हारी जो इच्छा है वही कह सकते हो, लेकिन वाहे गुरु शब्द के द्वारा गुरु की वाह वाह की गई है, गुरु की प्रशंसा की गई है। दास तो यह चाहता है कि आप गुरु की वाह वाह करने की बजाय सीधा निरंकार की ही वाह वाह करो। वह महापुरुष आपके ध्यान को समझ गए और उनमें से एक सूझवान कहने भी लगे, हुजूर, गुरु का स्थान तो निरंकार से भी ऊपर माना गया है। यदि गुरु इस निरंकार को प्रकट ना करे तो हम जैसे उम्र भर उसे पुकारते और आवाज़ें ही लगाते रहेंगे। आज जब आपने ज्ञान नेत्र प्रदान किए हैं तो अपने आप पर हँसी आ रही है कि जिसे हम ऊँची ऊँची आवाज़ें लगाकर पुकार रहे थे, वह इतना करीब था और हम उसी को दूर समझे बैठे थे। हुजूर ने उस महापुरुष की भावना की कद्र करते हुए फरमाया, महापुरुष इस हकीकत से वाकिफ हो जाते हैं कि गुरु और निरंकार में कोई भेद नहीं होता। गुरु निरंकार का ही साकार रूप होता है, लेकिन आज के युग में जब बनावटी संत इस बात का लाभ उठाकर भोली भाली जनता की भावनाओं से खिलवाड़ करते हुए दिखाई देते हैं तो अपने गुरसिखों को सीधा निरंकार के साथ जोड़ना ही उचित समझा गया। जब गुरसिख सीधा निरंकार से जुड़ जाते हैं तो स्वयं ही समझ लेते हैं कि गुरु और निरंकार में कोई भेद नहीं। वह सज्जन भी आपके संकेत को समझ गए और चरणों पर शीश रखकर नमस्कार करके प्रसाद ग्रहण करने के लिए चले गए। सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज सदा अपने भक्तों को हर आने वाली उलझन या गलतफहमी से बचाने का प्रयत्न करते रहे। इनकी मूल फिलासफी और सिद्धांत समय या स्थान के साथ नहीं बदलते। गुरसिख निरंकार का सिमरन करके भी गुरु की ही प्रशंसा कर रहा होता है, क्योंकि वह सुमिरन उसे गुरु ने ही दिया है। ऐसा करके वह गुरु के वचन की ही पालना कर रहा होता है। हुक्म के अंतर्गत सिमरन के द्वारा निरंकार में गुरु और गुरु में निरंकार के दर्शन करता रहता है। इसी आत्मिक बुलंदी पर ही बाबा जी अपने भक्तों को देखना चाहते थे। बाबा जी अक्सर सुबह सुबह और देर रात को सैर करते थे। कई बार कोठी के अंदर जो संतों महापुरुषों के ठहरने के लिए कमरे बने हैं, उनकी तरफ चल पड़ते। अगर किसी कमरे में लाइट जल रही होती तो स्वयं उसे बुझा देते। कोई नल बेकार में चल रहा होता तो उसे बंद कर देते थे। संतों के एक एक पैसे की कदर करते। जहाँ भी सैर करते करते जाना संभव होता, वहाँ कभी गाड़ी अथवा किसी सवारी पर खर्च करने से संकोच करते। आप सदा कहते थे कि संत महात्मा जो धन की सेवा करते हैं, वे अपनी खून पसीने की कमाई या ऐसे कह लो कि अपना जिगर निकाल कर देते हैं। इस माया को बहुत सोच समझ कर इस्तेमाल करना है। बाबा गुरबचन सिंह जी इतने हंसमुख और मिलनसार स्वभाव के थे कि बच्चे बूढ़े तक सभी उनके साथ अपने दिल की बात खुलकर कर लेते थे। अगर कहीं वह खामोश हो जाते तो सामने वाला समझ जाता कि शायद मुझसे कोई भूल हो गई है। अपने अंदर झांक कर देख लेता कि गुरु की शिक्षा मानने में गलती कहाँ हुई है। बाबा जी ने सदा यही उपदेश दिया कि हर गुरसिख, चाहे वह पास रहता है या दूर से आया है, चाहे अमीर है या गरीब, ग्रामीण है या शहरी, सभी का सत्कार व सेवा एक समान करनी है। उनके सम्मान करने में ही गुरु का सम्मान है। उन्हें यह कभी भी मंजूर नहीं था कि उनके गुरसिखों का अनादर किया जाए। पंडित हरिमोहन शर्मा जी, जिन्हें गुरु घर की सेवा करने का सौभाग्य प्राप्त था, हुजूर बाबा जी के साथ टूर प्रोग्राम में रहते थे और निजी सेवक भी थे। उन्होंने अपनी आप बीती सुनाई। शर्मा जी प्रायः हुजूर के खाने, पहनने और सोने आदि का प्रबंध किया करते थे। सेवा इनकी रग रग में समाई हुई थी। हुजूर के सोने के बाद सोना और सुबह उनके जागने से पहले जाग उठना, दिन में जब हुजूर ने आराम करना, आपने भी नींद का झोंका ले लेना, यह उनकी दिनचर्या में शामिल था। शर्मा जी को और अन्य सेवादारों को बाबा जी ने यह कह रखा था कि कोई महापुरुष आए तो उसे पूरा मान सम्मान देना है। आते ही समयानुसार चाय पानी रोटी पूछो। इतनी दूर से सफर की थकान सहकर महापुरुष इधर आते हैं तो केवल गुरु प्रेम में बधे हुए। अगर आते ही उनकी सेवा सत्कार हो जाए तो उनकी सारी थकान उतर जाती है। एक दिन हुजूर बाबा जी दोपहर के समय अपने बेडरूम में आराम कर रहे थे और बाहर बरामदे में शर्मा जी भी नींद की झपकी ले रहे थे। किसी दूर के शहर के तीन चार महापुरुष हुजूर के दर्शनों के लिए आए। उन्होंने शर्मा जी को जगाकर हुजूर के बारे में पूछा। उस दिन शर्मा जी पर नींद का खुमार कुछ ज़्यादा हावी था। उन्होंने नींद में ही उन महापुरुषों को यह कहकर भेज दिया कि बाबा जी आराम कर रहे हैं, शाम को मिलना, और फिर सो गए। शाम को आराम करने के बाद हर रोज बाबा जी एक कप चाय पीकर कमरे से बाहर आते थे।
कुछ दिन हुजूर जागे तो शर्मा जी की बजाय किसी और सेवादार को चाय बनाने के लिए कह दिया। वह शर्मा जी के साथ हर रोज की तरह ना कोई बातचीत की और ना ही उनकी तरफ़ देखा। चाय पीकर कमरे से बाहर चले गए। शर्मा जी को चैन नहीं आ रहा था। हुजूर चुप क्यों हैं? समझ में नहीं आ रहा। उन्होंने अपनी परेशानी दास के सामने रखते हुए कहा, मुझे समझ में नहीं आ रहा कि मुझसे क्या भूल हुई, क्योंकि सोने से पहले तो हँसी खुशी के माहौल में सोए थे। दास को निरंकार की तरफ़ से ही ध्यान आया और दास ने कहा, इस गलती के लिए आप सोचो कि सोने के बाद क्या हुआ था। शर्मा जी ने बताया, और तो कुछ नहीं हुआ, लेकिन तीन चार महापुरुषों ने बाबा जी के बारे में पूछा था और मैंने नींद में ही जवाब दे दिया था कि शाम को मिलेंगे। दास ने उसी समय शर्मा जी को याद कराया कि यही भूल हुई है। इस सदगुरु को यह कभी मंजूर नहीं कि इसके गुरसिख का सत्कार न किया जाए। आप उन महापुरुषों से मिलकर चाय पानी या शरबत जो कुछ भी मांगें पिलाओ और अपनी भूल के लिए क्षमा मांगो, सब ठीक हो जाएगा। शर्मा जी वैसे तो बहुत सेवा करते थे, महापुरुषों की सेवा करते थकते नहीं थे। शायद इसी कारण उन्हें महापुरुषों के साथ साथ सदगुरु की सेवा करने का सौभाग्य मिला और सबकी आशीर्वादों के पात्र बन पाए। अब शर्मा जी शरबत आदि लेकर गए और उन महापुरुषों की खूब सेवा की, वह उनका भी आशीर्वाद प्राप्त किया। जब शर्मा जी को अपनी भूल का एहसास हो गया तो बाबा जी ने भी उन्हें क्षमा कर दिया। वर्कशॉप से घूमने के बाद अपने कमरे में घुसते ही हुजूर फरमाने लगे, शर्मा जी गरम गरम चाय का कप बनाकर ले आओ, आज दोबारा चाय पीने का ध्यान बन गया है। इस प्रकार बिना कुछ बोले ही अपनी खामोश ज़ुबान से गुरसिख को सही जीवन जीने की प्रेरणा दे डाली। एक बार की बात है, कुछ महापुरुष हुजूर बाबा जी के पास आए और निवेदन करने लगे, सच्चे पातशाह, आजकल चुनाव चल रहे हैं, आप जी तो जानते ही हैं कि लोकतंत्र में एक एक वोट की कितनी कीमत है, इसीलिए आजकल हर पार्टी के प्रतिनिधि हमारी संगत के प्रबंधकों के पास वोट मांगने आ रहे हैं। हम तो कह रहे हैं कि हमारा मिशन पूर्ण रूप से आध्यात्मिक मिशन है, हमारा राजनीति से कोई लेना देना नहीं। हुजूर बाबा जी ने उनकी बात सुनकर बड़े सहज भाव में फरमाना शुरू किया, आप यह तो मानते हैं कि लोकतंत्र सरकार लोगों की, लोगों के द्वारा लोगों के लिए बनाई गई सरकार होती है। यदि सरकार में अच्छे व ऊँचे चरित्र वाले व्यक्ति चुनकर भेजे जाएँगे तो सरकार भी अपने निजी स्वार्थों से अधिक देश और देशवासियों के हित में काम करेगी। हमारे महापुरुष भी इस देश के नागरिक हैं, अपने देश के हित में सोचना इनका भी कर्तव्य है। हम खुद को देश अथवा समाज से अलग नहीं समझते, इसीलिए अच्छे प्रतिनिधियों के चुनाव में भी हमने पूरा पूरा योगदान देना है। लेकिन एक बात का ध्यान रहे कि जिस प्रतिनिधि को हम वोट डाल रहे हैं वह किस राजनीतिक पार्टी से संबंधित है, क्योंकि हो सकता है कि वह व्यक्ति व्यक्तिगत रूप में तो बहुत नेक व चरित्रवान हो, परंतु जिस पार्टी से संबंध रखता हो उस पार्टी के सिद्धांत मानवता और देश की अखंडता, एकता से मेल ना खाते हों। यदि ऐसा प्रतिनिधि चुना गया तो राजनीति में अपनी पार्टी के सिद्धांतों के मुताबिक ही काम करेगा, चाहे उसका मन माने या नहीं। ऐसी परिस्थितियों में वह देश अथवा जनता के हित में रहेगा या नहीं, संदेह की बात है। इसके लिए उत्तम सिद्धांतों वाली पार्टी, उच्च नैतिकता वाले प्रतिनिधि चुनने में ही देश व देशवासियों का हित है। ऐसे में संतों को सदैव चेतन होकर वोट डालने के अधिकार का प्रयोग करना चाहिए। बाबा जी तो चले गए, लेकिन दास ने बातचीत को जारी रखते हुए कहा, महापुरुषों, बाबा जी ने कहा तो ठीक है कि हमारा मिशन पूरी तरह रूहानी मिशन है, हम राजनीतिक चालों में हिस्सेदार नहीं हैं, लेकिन अगर पुराना इतिहास देखें तो जहां राजा महाराजाओं की हुकूमतें होती थीं, वहां भी राज्य के प्रबंध को सुचारू रूप से चलाने के लिए राजगुरु होते थे, जो देश के राजा और राजनीतिज्ञों को उचित सलाह मशवरा देते थे। इस प्रकार देश में न्याय व अनुशासन व्यवस्था को बनाए रखने में संतों ने सदा सकारात्मक योगदान डाला है और हमने भी आज ऐसे ही करना है। वोट डालने के अधिकार का प्रयोग करते हुए देश सेवा और राष्ट्रहित को सामने रखना है। बाबा गुरबचन सिंह जी बनावट व दिखावे के एकदम विरुद्ध थे। यदि काम गलत नहीं तो फिर छुपाने की क्या आवश्यकता है। एक बार आप टूर करते करते मथुरा भवन पर पहुंचे। वहां सत्संग का आयोजन था। भवन पर खुली जगह न होने के कारण हुजूर ने भवन के सामने ही खुली जगह पर बैडमिंटन खेलना शुरू कर दिया। साथ टूर कर रहे साथियों ने अपनी बुद्धि के अनुसार कहना चाहा कि लोग क्या कहेंगे कि निरंकारी बाबा बैडमिंटन खेल रहा है। आपने हंसते हुए जवाब दिया, यही तो मैं बताना चाहता हूँ कि मैं वो संत नहीं जो चुपचाप एकांत में मग्न बैठा रहूं। मेरी तो फिलासफी यही है कि इस तन मन धन की देन को अधिक से अधिक परोपकार के लिए इस्तेमाल किया जाए। परोपकार के लिए शरीर रूपी गाड़ी का ठीक चलना जरूरी है। इस शरीर को ठीक रखने के लिए ही खेलना और व्यायाम करना आवश्यक है। यही मैं करके दिखा रहा हूँ और यही मेरे संतों की भी विशेषता है कि वे हर ठीक काम को करने के समय लोक लाज व रिवाज की परवाह नहीं करते। आपके खेलने और सैर करने के शौक को देखते हुए बहुत से गुरसिख भी खेलों, व्यायाम और सैर करके निरंकार प्रभु की इस अनमोल शरीर रूपी देन को तंदुरुस्त रखकर परोपकार के कामों में लगाने लगे। सेवा दल विभाग की तरफ से भी सेवा दल को पीटी परेड और योगा आदि करवाए जाने लगे। इसी टूर में जब आप इंदौर पहुंचे तो महापुरुषों ने अपने घर की छत पर सत्संग रखा था। आपने शर्मा जी और दास को कहा, जब तक संगत हो रही है आप नीचे कपड़े धो लो।
जब आपका नाम संगत में बोलने के लिए आएगा, ऊपर जाकर अपनी बारी भुगता कर फिर काम शुरू कर देना। जब वहाँ के लोकल महापुरुषों ने यह सेवा करने का ध्यान प्रकट किया तो आपने कहा, मैं आपके लिए ही तो यहाँ आया हूँ, आप ऊपर आकर सत्संग सुनो। ये नौजवान हैं और फिर हाथों से सेवा करने का भाव सेहत बनाता होता है। जब संगत का भोग पड़ गया तो आपने राजमाता जी से कहा, पगड़ियों को माया लगाने का काम इन लड़कों को नहीं आता, यह आपको स्वयं ही करना होगा। इस सारे टूर में कपड़े प्रचार पार्टी मिलजुल कर धो लेती और सबके कपड़े प्रेस करने की सेवा हमेशा राजमाता जी ने संभाले रखी। इस तरह आपने सेवा के महत्व को उजागर किया। महाराष्ट्र टूर के दौरान धुलिया से पहले एक सिंधी कैंप अमलनेर में सत्संग था। वहाँ एक कमरा व स्टोर ही थे। हुजूर बाबा जी ने सत्संग के बाद यहीं रात ठहरना था। मुखी महात्मा परमानंद जी ने चाहा कि आपके ठहरने के लिए किसी होटल में प्रबंध कर लिया जाए, लेकिन आपने मना कर दिया। इनके कमरे में दो चारपाइयाँ बिछी हुई थीं। आपने बाहर से कुछ ईंटें मंगवाई और चारपाइयों के पायों के नीचे चार छह ईंटें रखकर उन्हें ऊपर कर दिया। शर्मा जी और दास को कहने लगे, अब आप चारपाइयों के नीचे गद्दे बिछा लो, वैसे भी सर्दी का मौसम है, ठंड नहीं लगेगी। इस प्रकार एक चारपाई पर बाबा जी, एक पर पूज्य निरंकारी राजमाता जी और दोनों चारपाइयों के नीचे शर्मा जी व दास ने सोकर रात काट ली। सुबह सारी पार्टी को खेतों में पेट साफ करने और ट्यूबवेल पर नहाने ले गए। दो तीन बहनों ने चादर पकड़कर पूज्य माता जी के आगे पर्दा कर दिया और इस तरह वह भी स्नान कर पाए। भाव यह है कि बाबा गुरबचन सिंह जी इतने लचीले थे कि जैसा मौका देखते वैसा ही कर लेते। आपको इतना सरल और मिलनसार देखकर दूसरों को भी ऐसा बनने की नसीहत खुद ब खुद मिल जाती थी। बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज एक बार प्रचार यात्रा करते करते बरेली पहुँचे। वहाँ कुछ समाचार पत्रों के प्रतिनिधि आपके पास आए। उन्होंने कहा कि देश में इतनी गरीबी, बीमारी और अशिक्षा है, अन्य संस्थाएं और मिशन कई स्कूल, अस्पताल, फैक्ट्री आदि खोल रहे हैं, इस तरफ आपका मिशन क्या काम कर रहा है? आपने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, मैं वह नेक नीयत व्यक्तित्व के बंदे बना रहा हूँ जो इन संस्थाओं को ठीक ढंग से चलाएं। जिन लोगों ने इन स्कूल कॉलेजों में से देश के उत्तम नागरिक तैयार करने हैं, उनका अपना जीवन पाक पवित्र, साफ सुथरा व आध्यात्मिक प्रकाश से प्रकाशित होना आवश्यक है। अन्यथा इन शिक्षण संस्थाओं में से जानकारी ही मिलती रहेगी, पूर्ण विद्या नहीं, क्योंकि विद्या वही पूर्ण है जो मानवीय व्यक्तित्व का चौमुखी विकास करे, अर्थात तन मन स्वस्थ हो और पूर्णत्व की ओर अग्रसर हो। मैं ऐसे बंदे ही बना रहा हूँ। फिर भी हमारा मिशन खामोश नहीं है। हम अपने सीमित साधनों के द्वारा अधिक से अधिक स्कूल, कॉलेज, डिस्पेंसरी, चिकित्सालय, सिलाई केंद्र आदि खोल रहे हैं, ताकि सांसारिक विद्या के साथ साथ नैतिक व आध्यात्मिक शिक्षा भी जन जन तक पहुंचाई जा सके।
एक बार कुछ लोग आकर कहने लगे, बाबा जी आप तो जानते ही हैं कि आजकल अलग अलग महिला मंडलियाँ सक्रिय हैं। वे हर हाल में जहाँ एक तरफ महिलाओं को उनके अधिकार दिलवाने पर तुली हुई हैं, वहीं दूसरी तरफ कुछ महिलाओं को भड़काने का काम भी कर रही हैं। और नौबत यहाँ तक आ पहुँची है कि यदि पति लंबी बीमारी का शिकार है तो उसकी युवा पत्नी को अधिकार है कि वह ऐसे बोझिल पति से तलाक लेकर आज़ाद हो जाए। आप ही बताएं कि इन तलाकों की दौड़ कहाँ तक उचित है। आपने बड़ी गंभीरता से उत्तर दिया, किसी भी गलत कार्य को ठीक करने के लिए गलत ढंग का उपयोग ना तो सही होता है और ना ही उपयोगी। यदि पहले पुरुष प्रधान समाज नारी जाति को उसके अधिकारों से वंचित रखता रहा है तो यह भी गलत था, और यदि अब वही ढंग अगर नारी जाति अपना लेगी तो यह भी गलत ही सिद्ध होगा। फिर हमारी भारतीय संस्कृति तो संपूर्ण विश्व को दिशा प्रदान करने वाली है। हम जिस संस्कृति के वंशज हैं उसमें पति पत्नी का संबंध अन्य सभी संबंधों से नज़दीकी संबंध है। बीमारी पति को आ घेरे या पत्नी को, एक दूसरे की आवश्यकता उस समय अधिक होती है। ऐसी सेवा मानवीय कर्तव्यों में भी शामिल है। इसीलिए ऐसे जोशीले संगठनों को चेतन करने की आवश्यकता है कि वे जोश में होश को भी शामिल कर लें, परिणाम अच्छे निकल आएंगे। आप एक प्रचार यात्रा के दौरान जब मुंबई पहुँचे तो वहाँ एक महिला प्रतिनिधि मंडल की कुछ महिलाएं आपके पास पहुंची और कहने लगीं, बाबा जी हमने सुना है कि आप लड़की को दहेज ना देने के हक में अपने अनुयायियों को कहते हैं। इस प्रकार तो लड़कियों का हक छीना जा रहा है। हुजूर उनकी बात सुनकर मुस्कुरा पड़े और फरमाने लगे, पहली बात तो यह है कि कभी सुनी सुनाई बात पर विश्वास ना करो जब तक स्वयं इसकी सत्यता का ज्ञान ना हो जाए। दूसरी बात, जो कुछ आप कह रहे हैं इसके पक्ष में कोई उदाहरण बतलाइए जहां मैंने या मेरे किसी शिष्य ने लड़की को माँ बाप के घर से उसका हक ना देने मिलने की बात कही हो। हमारे मिशन की सैद्धांतिक पुस्तक दूसरी मंसूरी कॉन्फ्रेंस उन्नीस सौ तिहत्तर है, जिसमें स्पष्ट लिखा है कि यह मिशन किसी प्रकार से भी लड़की को अपने माँ बाप के घर से दहेज के रूप में खुशी से दी जा रही संपत्ति के विरुद्ध नहीं, परंतु दहेज का ढिढोरा पीटना अथवा दिखावा करना एकदम अनुचित है। लड़के वाले भी कभी कभी दहेज में कोई वस्तु मांगकर लड़की के माता पिता को परेशानी में न डालें। हुजूर की बात सुनकर इन प्रतिनिधियों ने धन्यवाद किया और चरणों पर नमस्कार करती हुई कहने लगी, बाबा जी हमें माफ़ कर दें, हमने फिजूल में ही आपका बहुमूल्य समय लिया है। जब वह उठकर जाने लगी तो हुजूर ने हंसते हुए कहा, यदि आपकी गलतफहमी दूर हो गई तो समय का भी सदुपयोग ही हुआ। जब आप गुरु गद्दी पर विराजमान हो चुके थे तो आपके एक नज़दीकी रिश्तेदार जो जानते थे मोटर स्पेयर पार्ट के बाद आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट दूर देशों को माल भेजना और मंगवाना का कारोबार करते हैं, उन्होंने बड़े अपनेपन में कहा, बाबा जी।
अब तो आप गुरु बन गए हैं, अब आपको व्यापार करने की क्या आवश्यकता है? आपने उसे उत्तर दिया, तुम्हारा क्या भाव है कि गुरु पीर दूसरों पर बोझ होते हैं? फिर मेरी चार बेटियां और एक बेटा है, मैं भी गृहस्थी हूँ और गृहस्थ धर्म का पालना भक्ति का पहला सिद्धांत है। गृहस्थ में रहते हुए अपने हाथ पांव से काम करते हुए समाज पर बोझ बने बिना हरियस करना और फैलाना ही भक्ति है, वही कुछ मैं कर रहा हूँ। आपका उत्तर सुनकर सलाह देने वाले ने आशीर्वाद मांगा कि वह भी परिश्रम करके सेवा करते हुए अपना जीवन व्यतीत कर सके। बाबा गुरबचन सिंह जी हर परिस्थिति में स्वयं को ढाल लेते थे और कभी अपनी आवश्यकताओं को अधिक प्राथमिकता नहीं देते थे। अपने से बढ़कर दूसरों की आवश्यकताओं को समझते, कभी निजी हित के कारण किसी को मजबूर नहीं होने देते थे। ऐसी अनेकों घटनाओं में से एक छोटी सी घटना प्रस्तुत है। एक बार प्रचार करते करते आप होशियारपुर पहुँचे। सत्संग भवन की छत पर ही स्थानीय महापुरुषों ने आपके सोने का प्रबंध किया हुआ था। चारपाइयों के पास ही टेबल फैन लगा कर रखा था। अभी लेटे हुए कुछ समय ही हुआ था कि बिजली बंद हो गई। उस समय बहन रानी जी गीतकार वहीं थे। उन्हें एक हाथ वाला पंखा मिला और वह आपको हवा करने लगे। आपने एकदम इस बच्ची को कहा, मुझे तो हवा की ज़रूरत नहीं, पसीना आकर शरीर खुल जाएगा। पंखे की हवा माता आपकी धर्मपत्नी निरंकारी राजमाता कुलवंत कौर को करो ताकि उनकी नींद खराब ना हो जाए। इस प्रकार आप स्वयं गर्मी में लेटे रहे और एक उदाहरण पेश किया कि दूसरों के सुख का पहले ध्यान रखो। बाबा जी हर बच्चे, नौजवान, बुजुर्ग के मन की भावना को समझते और खुशी देने की हर कोशिश करते, चाहे इसके लिए आपको कितना भी प्रयास करना पड़े। बात उन्नीस सौ पैंसठ की है। अभी आप जी को गुरगद्दी पर बैठे हुए दो ढाई साल ही हुए थे। गर्मियों के दिन थे। आप मसूरी गए हुए थे। उस समय आपकी बेटियां व कई अन्य महापुरुषों के बच्चे मसूरी हॉस्टल वाले स्कूल में पढ़ते थे। मुंबई के महात्मा भाई साहब काहन सिंह जी का सुपुत्र भूपेंद्र सिंह, जो आजकल निरंकारी जगत में दिलवर जी के नाम से मशहूर है, उस समय convent of Jesus and Mary school में दूसरी कक्षा में पढ़ता था। गर्मियों के दिनों में जब संत निरंकारी सत्संग भवन पर सच्चे पातशाह मौजूद होते तो संतों का तांता लगा रहता। स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों के लिए रविवार का दिन भवन पर व्यतीत करने के लिए आज्ञा ली जाती। एक रविवार बाकी सब बच्चे भवन पर पहुंच गए, लेकिन दिलवर जी बीमार होने और स्कूल की डिस्पेंसरी में दाखिल होने के कारण भवन पर न जा सके। जब हुजूर को पता लगा तो आपने फल फ्रूट लिया और सीधा स्कूल जा पहुंचे। वह काफ़ी समय इस बच्चे के पास रहे ताकि इसे अकेले रहने के कारण निराश न होना पड़े। इस प्रकार आप हर एक की छोटी छोटी बात का ध्यान रखते और आवश्यकता पड़ने पर माँ बाप, बहन भाई का रोल भी निभा लेते थे।
यह बात उन दिनों की है जब आपकी बेटियाँ मसूरी में पढ़ती थीं। जिस स्कूल में वे पढ़ती थीं उसके हॉस्टल में कुछ विशेष सुविधाएँ नहीं थीं। छुट्टियों में जब आपकी बेटियाँ मनमोहन जी, जगजीत जी और स्वर्ण जी दिल्ली आईं तो उन्होंने पूज्य निरंकारी राजमाता जी को अपनी असुविधाओं का जिक्र किया कि कैसे हॉस्टल में कपड़े धोने, प्रेस करने जैसी सभी काम करने पड़ते हैं और साथ साथ स्कूल के कठोर नियमों का पालन भी करना पड़ता है। माँ की ममता पसीज गई। उन्होंने बच्चियों की फरियाद हुजूर के पास रखी कि बच्चियों को हॉस्टल में से लाकर दिल्ली के किसी स्कूल में ही दाखिल करा दिया जाए। हुजूर ने तत्काल जवाब दिया, आपको पता ही है कि इन्हें हॉस्टल में भेजने के पीछे मेरा यही मकसद था कि एक तो ये दुनिया को देख व समझ सकें और दूसरे अपना हर काम खुद करने की आदत पड़ जाए। तीसरा, हर मुश्किल की कुठाली में से निकलकर जब ये बाहर आएंगी तो इनकी ज़िंदगी का निखरा हुआ रूप देखने को मिलेगा। इन्हें बचपन में ही काम करने की आदत पड़ गई तो आगे जाकर संतों महापुरुषों के घरों में अनथक सेवा कर पाएंगी। आज की यह आदत उस समय भी काम आएगी, इसलिए अभी इन्हें हॉस्टल में ही रहकर और परिपक्व होने दो, फिर एक दो साल बाद देखा जाएगा। यह कहकर आप कमरे से बाहर निकल गए। दास सोचने लगा कि आपकी दूरदर्शी दृष्टि ने किन प्रकार इन बच्चियों पर पड़ने वाली भविष्य की जिम्मेवारियों को देखा। यह अब सबके सामने ही है कि किस तरह मनमोहन जी हैदराबाद, निरंजन जी अमृतसर, स्वर्ण जी लुधियाना व दिल्ली, जगजीत जी कनाडा में सेवा, सत्कार, प्यार व गुरु भक्ति के उदाहरण बन गए हैं। हर आए हुए संत की सेवा करते नहीं थकती। इस प्रकार आपने अपने गृहस्थ जीवन के द्वारा अन्य माता पिताओं की अगुवाई की कि बच्चों का पालन पोषण वे कैसे करें और उन्हें जीवन के प्रैक्टिकल क्षेत्र में किस प्रकार पूरी तरह सिखलाई देकर उतारें। उन्नीस सौ तिरसठ का बैसाखी संत समागम चंडीगढ़ में तेरह चौदह अप्रैल को रखा गया। पूज्य हरभजन सिंह जी कोहली, जो अब केंद्रीय सेवा दल विभाग दिल्ली में सेवा कर रहे हैं, उस समय चंडीगढ़ में ही रहते थे। समागम की घोषणा से पहले ही इनकी शादी तेरह अप्रैल को रखी जा चुकी थी। कोहली साहब तेरह तारीख सारा दिन समागम में सेवा करते रहे। बारात चंडीगढ़ के सेक्टर 20 से चलकर सेक्टर 22 तक जानी थी। जब समय अधिक हो गया तो पूज्य कोहली साहब एक रिक्शा में बैठकर अपने ससुराल की तरफ चल पड़े। बारात अभी चली ही थी कि हुजूर बाबा जी कार लेकर पहुंच गए। स्वयं आगे वाली सीट से उतरकर पीछे वाली सीट पर बैठ गए और कोहली साहब को अगली सीट पर बैठने का संकेत करते हुए फरमाने लगे, भाई आज तो तेरी शादी है, आगे तुझे ही बैठना चाहिए, दूल्हे को शान से लेकर जाएँगे। इस प्रकार भक्त वत्सल बाबा गुरबचन सिंह जी हर तरह से अपने भक्तों का ध्यान रखते और उनके दिल में सदा सदा के लिए अपनी जगह बना लेते। बाबा जी ने हमसे सदा यही चाहा कि हम भी इसी प्रकार दूसरों की भावनाओं की कद्र करें और दूसरों के काम आएँ। जैसे सरसों के छोटे से छोटे बीज में एक बहुत बड़ा पेड़ छुपा होता है और इसे प्रकट करने के लिए बीज को योग्य धरती, हवा, धूप, पानी, खाद आदि की आवश्यकता होती है। उसी प्रकार हर मनुष्य में कोई ना कोई गुण छुपा होता है जिसे प्रकट होने के लिए उस इंसान को अवसर, प्रेरणादायक सहयोग और वातावरण मिलना आवश्यक है। बाबा गुरबचन सिंह जी ने भी अनेकों ऐसे गुमनाम माहिरों को प्रकट होने का अवसर और प्रेरणा दी। जिस प्रकार किसी सोए हुए इंसान को जगाने के लिए बड़े बड़े व्याख्यान नहीं, केवल एक आवाज़ ही काफ़ी होती है, उसी प्रकार किसी व्यक्ति में से कोई गुण उभारने के लिए उसे सचेत करना व आत्मविश्वास करना ही बहुत होता है। करनाल का केस चल रहा था। हुजूर ने चाची सुरेंद्र कौर जी, सुपत्नी चाचा प्रताप सिंह जी को भेजा कि शास्त्री जी के बेटे विमलेश को बुला लाओ, मगर याद रहे आवाज़ विमलेश के नाम की नहीं, वकील साहब कहकर देनी है। विमलेश जी ने कुछ समय पहले ही वकालत पास की थी। शायद कानों को अभी वकील साहब का संबोधन सुनने की आदत नहीं पड़ी थी और न ही कोई अवसर मिला था, लेकिन हुजूर ने तो उसके अंदर वाले वकील को उजागर करना था। विमलेश के माताजी को भी ध्यान नहीं था कि मेरा बेटा वकील बन गया है। उन्होंने हँसते हुए चाची जी को कहा, कौन सा वकील? चाची जी ने याद दिलाया, आपका विमलेश, मुझे तो बाबा जी ने कहकर भेजा है कि उसे वकील साहब कहकर बुलाना है। चाहे अनेक बुद्धिजीवी लोगों ने आपको सलाह दी कि इतना गंभीर केस अदालत में है और यह कल के वकालत पास लड़के बिना अनुभव के केस में क्या सहायता करेंगे, लेकिन आप जानते थे कि किस घट से मैंने क्या काम लेना है। इस केस के आखिर तक सेठ हरदेव सिंह जी बाबा जी की सरपरस्ती में अनेक नौजवान वकील राजकिरण और सरवण सिंह चंडीगढ़, सतनाम सिंह करनाल, अजीत प्रसाद हांडा, हरबंस सिंह सभरवाल और विमलेश जी लगाए गए। इन नौजवानों ने मुख्य वकीलों को जो सहयोग दिया, उसने उन सलाहकारों को भी चकित कर दिया। दास आज भी सोच रहा है कि यदि हनुमान जी की चेतना शक्ति को ऋषि जामवंत ने ना उभारा होता तो शायद हनुमान जी का आज यह इतिहास ना होता। इसी प्रकार बाबा जी ने इस एक बच्चे की शक्ति को ही नहीं, बल्कि अनेकों नौजवान की अर्ध विकसित शक्ति को पूर्ण रूप से उभारा और उनके अंदर छिपे हुए गुणों को प्रकट होने का अवसर दिया, ताकि वे साधारण नौजवान भी कुछ विशेष बनकर सामने आए। यही बाबा जी ने औरों को भी प्रेरणा दी। अवसर देने के लिए यूथ फोरम, सेवा दल और ना जाने कितने रूपों में नौजवानों को उभारा। दास इस वीडियो को यहीं विराम दे रहा है।
इस याचना कामना प्रार्थना के साथ कि हम सभी मिलकर के सच्चे मन सच्चे हृदय से सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज के श्री चरणों में ये अरदास करें कि हे दीनदयाल गरीब नवाज सच्चे पातशाह, ऐसे दिव्य पावन प्रवचन और ऐसी ऐसी सिखलाई जो आपकी कृपा से आज मेरे जीवन में सामने आई है, हम भी आपके श्री चरणों का आसरा लेकर के, इस निरंकार का आधार लेकर के इस तरफ अपने कदम बढ़ाएं और जहां आपके आशीर्वाद के पात्र बने वहीं अपना लोक सुखी और परलोक सुहेला कर पाएं। यही सच्चे मायनों में सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज और मानवता और इंसानियत के लिए अपने सतगुरु के वचनों पर हंसते हंसते हुए अपने प्राणों की आहुति देने वाले उन तमाम संत महापुरुषों के श्री चरणों में अपना श्रद्धा सुमन अर्पण होगा, अपनी सच्ची श्रद्धांजलि होगी। सतगुरु माता सुदीक्षा सविंदर हरदेव जी महाराज की जय। महापुरुषों प्यार से कहिए धन निरंकार जी।